बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। आज हम बात करेंगे Bsc 3rd semester के केमिस्ट्री के पेपर के बारे में। डिस्कस करेंगे दो हज़ार जो तेईस में दिसंबर में जो पेपर होंगे अभी हाल ही में, या फिर किसी किसी यूनिवर्सिटी में 24 में भी होंगे 2024 में जनवरी फरवरी में, तो उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ। तो अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना। देखिए जुलो यहाँ केमिस्ट्री मैं जूलॉजी बॉटनी सारे मैंने पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल रखे हैं, और केमिस्ट्री का जो है वो मैं एक दिन पहले या फिर दो दिन पहले जो आपको डालता हूँ, जो 10 से 12 क्वेश्चन देता हूँ कि एक रात में जो आपको पढ़ना है ना वो इन्हीं क्वेश्चनों को पढ़ना है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई जो पेपर आप जब कॉपी को पूरा लिख के आया करो, जैसे मान लो कोई क्वेश्चन आपको याद नहीं है तो आप उसको भी लिख के आओ, चाहे बना बना के लिख के आओ, कॉपी को पूरा भरना है। और कॉपी को खाली छोड़ोगे तो मैं कह सकता हूँ कि भाई आप पास नहीं होने वाले हो। क्योंकि देखो आप पता है क्या होता है, क्योंकि जो कॉपी चेक करता है ना एग्जामर, वो आपको ये नहीं देखता कि इसने क्या लिखा है, लेकिन ये ज़रूर देखता है कि उसने कैसा लिखा है। हैंड राइटिंग सही होनी चाहिए और आपको गल मतलब आपने कुछ काटा पीटा ना हो, मतलब ऐसे लाइन लिखी उसको काट दिया तो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साफ शुद्ध होनी चाहिए। जब गलत लिख गया तो लिख दो, उसको ब्रैकेट में डाल दो, देन और भी आगे लिख सकते हो, ठीक है ना। इस तरीके से कर दिया करो, गलत हो जाया करे, लेकिन आपको उसको काटना नहीं है, वरना वो निशान काफ़ी डार्कली दिखता है और उससे दिक्कत होती है। फिर उसको एग्जामर क्या है, कहीं ना कहीं ना कहीं से आपका नंबर काट देता है और आप फेल हो जाते हो। तो इस वजह से कहता हूँ कि आपको कॉपी को पूरा लिख के भर के आना है, खाली नहीं छोड़ना है। पहली बात तो इस बात को याद रखिए, आपको क्वेश्चन याद है या नहीं है उसको बना बना के करो, उसी के आधार पर करो जो आपने पढ़ा है, ठीक है, और उसको पूरा लिख दो, ठीक है, नंबर मिल जाएंगे। देखिए यहाँ क्या बात करने वाला हूँ, यूनिट यदि बात करूँ केमिस्ट्री के यूनिट नंबर फर्स्ट में क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना यार, दोस्तों को बता देना, व्हाट्सएप पर सबको शेयर कर दो। साथ ही साथ मेरा नंबर व्हाट्सएप नंबर भी शेयर कर देना सभी को, seven zero three seven three two seven eight और थ्री एट मेरा व्हाट्सएप नंबर है। एक मैसेज कर दो हाई का, मैं आपको एक एप्लीकेशन का लिंक दूंगा जिसमें Paper Hacker Official Application होगी, जिस पर आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे इससे रिलेटेड, देन वीडियो मिल जाएंगी। और Paper Hacker के साथ में एक नीचे एक और होगा Doctor Bano Online। यदि आप डी फार्मा, बी फार्मा या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम मतलब कह सकते हैं जैसे कि आप यूजी पीजी, ठीक है, रिलेटेड कोई भी कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, या फिर नर्सिंग से रिलेटेड कोई डिप्लोमा कर रहे हैं, या फिर कह सकते हैं बीएमएस वगैरह कर रहे हैं, तो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगी, क्योंकि इसमें एलोपैथिक आयुर्वेदिक दोनों मेडिसिन का पूरा रिव्यू बता रहा हूँ। साथ ही साथ मैंने एक अपनी बुक भी लॉन्च कर रहा हूँ जो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगी यदि जो अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। देखिए यहाँ बात करने वाला हूँ अभिक्रिया की दर के बारे में। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, पहला क्वेश्चन तो अपने बुक में नोट्स पर टिक लगा लो क्योंकि पेपर में ये आएगा, ठीक है, जिसे कहते हैं अभिक्रिया की दर, रिएक्शन वेरी इंपॉर्टेंट है, कर लिया। चलो उसके बाद में order of reaction very important है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ठीक है, और रेट ऑफ रिएक्शन बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, पेपर में छपेगा, इन दो में से एक रिएक्शन आएगी। वेरी इंपॉर्टेंट वाली रिएक्शन और सुन लो, जीरो ऑर्डर रिएक्शन, इस पर पूछेगा कौन सी है भाई ऑर्डर रिएक्शन कौन सी, तो आपको होगी zero order reaction, very important है। प्रथम और द्वितीय इतनी ज्यादा नहीं पूछी जाती, तो वेरी इंपॉर्टेंट वाला मैं आपको बताऊंगा क्योंकि लास्ट टाइम आपका पढ़ने का, तो यही पढ़ो।
उसके बाद में आपसे पूछेगा, एक और क्वेश्चन पूछता है कि हेल्प लाइफ मेथड क्या होता है, तो इसको पढ़ सकते हो वरना छोड़ो। उसके बाद में एक आता है सक्रिय ऊर्जा की अवधारणा, ठीक है, एक्टिवेशन एनर्जी क्या होती है, इसको पढ़ लेना, जिसे ई ए से प्रदर्शित करते हैं, देखो डोनेट करते हैं, इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेना। उसके बाद में नीचे जब पहुंचेंगे तो और ये नियम को पढ़ लेना, क्योंकि ये शॉर्ट में बनेगा। यूनिट नंबर फर्स्ट खत्म हो गई, ठीक है, और उसके बाद में अब पहुंचते हैं यूनिट नंबर टू में। देखो ये पढ़ लेना गिब्स का नियम, वेरी इंपॉर्टेंट है, बात खत्म करो। यूनिट नंबर टू में यही पढ़ना है, चाहे वो लॉन्ग में हो शॉर्ट में हो, बस पढ़ना है, ठीक है, आपके गेस पेपर में जैसे भी दिया जाएगा। उसके बाद में जब आप सेकंड सेमेस्टर में पहुंचेंगे तो मैं आपको अब नोट्स अपना खुद का दूंगा, क्योंकि वो नोट्स कैसा होगा वो देन टैपिंग कर का करवा दूंगा सारे टीचरों से, और उसके बाद में उसी आधार पर दूंगा जो पेपर में इंपॉर्टेंट है, <clears throat> ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यूनिट नंबर जब मैं बात करूंगा तीन की, तो यूनिट नंबर तीन में क्या है, देखो यहाँ बोला गया है, देखिए वंडरवाल्स समीकरण के बारे में आपको पढ़ेंगे, ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट यही है, बाकी सब छोड़ दीजिए। यहाँ गैसों का काइनेटिक सिद्धांत के बारे में पूछा है, काइनेटिक सिद्धांत क्या होता है, तो एक काइनेटिक सिद्धांत को भी रीड कर लेना एक बार, पढ़ने में कुछ नहीं जाता, आप एक बार जब पढ़ लोगे तो उसको बना बना के कर सकते हो, मतलब एग्जाम में आ गया तो। यूनिट नंबर चार में पहुंच जाओ, यूनिट नंबर चार में आपको पढ़ना है ये वाला। देखिए देखिए आप जब नाइन्थ टेंथ में जब क्लास में थे तो आपको पता होगा कि ठोस क्या होती है, लिक्विड क्या होती है और गैस क्या होती है। इन तीनों में आपसे अंतर हमेशा पूछता चला आया है, तो ये तो पढ़ ही दोगे ना कि ठोस क्या है, द्रव क्या है, गैस क्या है, तो वो चीज़ें हैं। एंड बात करूं मैं लिक्विड क्रिस्टल की, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसे द्रव क्रिस्टल बोलते हैं, लिक्विड क्रिस्टल के नाम से, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके तीन टाइप होते हैं, तो इसमें तीन टाइप भी आपको लिखना है, नेमेटिक द्रव क्रिस्टल हो गया, कैलिस्टिक द्रव क्रिस्टल हो गया, स्क्लेरोटिक द्रव क्रिस्टल हो गया, इन तीनों के बारे में अच्छी तरीके से याद कर लेना है। उसके बाद में यूनिट नंबर फाइव में पहुंच जाएंगे और यूनिट नंबर फाइव में हमें देखना है, अ, देखो एक क्वेश्चन आपसे लगभग में दो या तीन नंबर का यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, जैसे आई यू पी ए सी बोलते हैं, इसका नाम पद्धति के बारे में पूछेगा और कुछ एक, अ, एक समीकरण वगैरह दे देगा, तो उससे पूछेगा कि इसका आई यू पी ए सी नाम बताइए, तो वो चीज़ आपको बतानी होगी, ठीक है। उसके बाद में आपकी बात करूँ लीगेंड्स का क्लासिफिकेशन के बारे में, तो ये एक बार एक बार पढ़ लेना। और बर्नर का देख सकते हो, अ, जो सामान्य थ्योरी के बारे में, बर्नर थ्योरी, इसको पढ़ लेना, बर्नर थ्योरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो ये मोस्ट रहेगी। और ये वाला, ठीक है, लिगेंड वाला पढ़ो तो पढ़ लेना, क्योंकि पेपर में पूछ सकता है। और मैंने कहा यदि आप लिगेंड पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो, वरना ये वाला तो पढ़ना ही पढ़ना है। आइसोमेरिज्म, आइसोमेरिज्म दो प्रकार के पढ़ लेना, एक प्रकाशीय समयता और एक होता है त्रिविमीय समयता, ये दो पढ़ लेना जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि पेपर में पूछा जाएगा, तो इसको मैं बी बी आई बोलता हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद में यूनिट नंबर हम छः में पहुंचेंगे तो बैलेंस बॉन्ड थ्योरी को पढ़ लेना, जिसमें आपको सिंपल इस तरीके के लिखा आएगा बी बी टी के बारे में वर्णन करो और इसकी सीमाओं या लिमिटेशन के बारे में बताइए। तो ये जब लिमिटेशन साथ में पूछ लेता है तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में बनता है, तो इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। यदि आपने लिगेंड वाला ये वाला क्लासिफिकेशन नहीं पढ़ा है तो आपको ये वाला पढ़ना है, लिगेंड बॉन्डिंग के बारे में क्या होता है, ठीक है। एक ये वाला यदि आप ये भी ना पढ़ना चाहो तो छोड़ भी सकते हो, लेकिन देखिए ये वाला जो दो वाला, ये वाला देख रहे हैं ना, ये वाला बैलेंस बॉन्ड थ्योरी और क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, ये दो सिद्धांत में से दोनों सिद्धांत पूछ सकता है, या फिर एक तो पूछेगा पूछेगा वो भी लॉन्ग में। तो आप इन दोनों को अच्छे तरीके से रट लेना। यूनिट नंबर सात में जब पहुंचेंगे तो यूनिट नंबर सात में आपसे पूछता है कि डीडी संक्रमण पर टिप्पणी लिखिए और उसके नियम के बारे में बताइए। तो डीडी जो संक्रमण होते हैं उसके बारे में पढ़ लेना। यदि आपको ये याद हो गया तो कह सकता हूं कि भाई ये क्वेश्चन लॉन्ग में बनता है हर साल। और एक क्वेश्चन और लॉन्ग बनता है जिसे बोलते हैं डी वन से लेकर डी नाइन तक के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में बताइए, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको भी पढ़ लेंगे। एन एल एस ह्यूमन के बारे में पढ़ लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन शॉर्ट में बनता है, तो ये भी क्वेश्चन बार बार पूछता है एग्जामर। अब हम बात करेंगे, बस इतने ही आपको पढ़ना है और इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप यही क्वेश्चनों को पढ़ करके अच्छे नंबर ला सकते हो। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, देन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। Thank you.